अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ बच्चों, आइए हम जमात नहम का रियाज़ी हिस्सा अव्वल का सबक नंबर पाँच, दो मुतग़य्यिरी ख़त्ती मसावतें, इसका तारुफ़ देखते हैं। सबसे पहले हम साबिका मालूमात पर रोशनी डालते हैं। सबक का नाम है दो मुतग़य्यिरी ख़त्ती मसावतें, linear equations in two variables. आइए इस सबक में हम सीखेंगे कि दो मुतग़य्यिरी ख़त्ती मसावतें हमज़ाद मसावतें क्या होती हैं, इन्हें हम किस तरह हल कर सकते हैं और इस पर मबनी इबारती मिसालों पर हम रोशनी डालेंगे। हम गौर कर लेते हैं कि पिछली जमातों में हमने क्या पढ़ा है। हमने इस तरह के सवालात पढ़े हैं कि दर्ज ज़ैल मसावतें हल कीजिए। आपके सामने एक मिसाल दी गई है कि m जमा तीन बराबर पाँच। इस तरह की मिसाल आपने हल की है। यहाँ पर हम आसानी से m बराबर मालूम कर सकते हैं। पाँच नफ़ी तीन, हमारा जवाब आएगा m बराबर दो। एक और मिसाल देखते हैं हम कि तीन वाई जमा आठ बराबर बाईस। यहाँ पर जब हम हल करेंगे तो तीन वाई बराबर हाँ क्या आएगा बाईस नफ़ी आठ। बाईस में से आठ तफरीक करने पे हासिल जवाब मिलेगा चौदह और इस तरीके से हमारा y बराबर आ जाएगा यहाँ पर चौदह बटे तीन। इस तरह की मिसालें हम लोगों ने जमात सातवीं आठवीं में हल कर चुके हैं। ऊपर की हर मसावत में हम देखते हैं कि मुतग़य्यिर की कुव्वत एक है। इन मसावत को हम एक मुतग़य्यिर ख़त्ती मसावतें या यक मुतग़य्यिर ख़त्ती मसावतें कहते हैं। अब हम सीखेंगे दो मुतग़य्यिरी ख़त्ती मसावतें। एक मिसाल देती हूँ मैं आपके सामने। फ़र्ज़ कीजिए ये एक ख़ानदान है, यहाँ पर दो बालिग अफराद है और तीन बच्चे हैं। फ़र्ज़ कीजिए एक चिड़ियाघर में जाने के लिए इनका कुल किराया लग रहा है इनको पैंतालीस रुपये और एक दूसरी यहाँ पर फैमिली दी गई है जिसमें तीन बालिग अफराद हैं और दो बच्चे हैं। इनमें इनको चिड़ियाघर जाने का खर्च लग रहा है पचपन रुपये। तो आपको पता करना है कि बालिग फ़र्द के लिए कितना किराया है और छोटे बच्चे के लिए कितना किराया है। तो हम फ़र्ज़ करते हैं कि एक बालिग इंसान का चिड़ियाघर में जाने का किराया है एक्स रुपये, जबकि एक छोटे बच्चे का किराया है वाई रुपये। तो यहाँ पर हम मसावतें किस तरीके से तैयार कर सकते हैं? पहली मिसाल में हम लिखेंगे दो एक्स जमा तीन वाई, चूँकि यहाँ पर दो बालिग हैं और तीन बच्चे हैं और दूसरे ख़ानदान में तीन बालिग हैं, तो हम यहाँ पर लिखेंगे तीन एक्स जमा दो वाई बराबर पचपन। तो देखिए यहाँ पर दो मसावतें तैयार हो गई हैं, दोनों में मुतग़य्यिर दो दिए गए हैं, एक्स और वाई। इस तरह के मसावतों को हम कहते हैं दो मुतग़य्यिरी ख़त्ती मसावतें।
अब हम सीखते हैं मसावत का हल क्या होता है। एक मिसाल देखते हैं हम कि जिन दो आदाद का मजमुआ चौदह है, ऐसे आदाद मालूम कीजिए। अभी देखिए, यहाँ पर हम दो आदाद ले लेते हैं, फ़र्ज़ कीजिए x और y, तो x जमा y बराबर चौदह। तो यहाँ पर हम जोड़ी ले सकते हैं नौ जमा पाँच बराबर चौदह, कोई बच्चा ले सकता है सात जमा सात बराबर चौदह, आठ जमा छः बराबर चौदह, या इस तरह की हम बहुत सारी लातादाद मिसालें मालूम कर सकते हैं। यानी जिस तरीके से हम पहला अदद तब्दील करते हैं तो बिलतरतीब दूसरे अदद की कीमतें भी यहाँ पर तब्दील होती जाती है। तो ऐसे दो अदद की जोड़ी जो मसावत को मुतमईन करती है वो कहलाती है मसावत का हल। यहाँ पर ये तमाम जोड़ियाँ जैसे नौ पाँच, सात और सात, नफ़ी एक और पंद्रह, ये तमाम दी गई मसावत का हल है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो जोड़ियाँ मसावत को मुतमईन कर दे इसे मसावत का हल कहते हैं।